दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि भारत का जो आज नक्शा है, यह नक्शा किसकी वजह से और क्यों है? दरअसल ज़रा आप सोचिए कि यदि भारत में अंग्रेज ना आए होते, यहाँ पर वो शासन ना किए होते, तो आज भारत का मैप कैसा होता? क्या भारत इतना ही बड़ा होता जितना बड़ा आज दिखाई दे रहा है, या भारत इससे भी बड़ा होता, या भारत इससे भी छोटा होता, या भारत में और क्या-क्या चीज़ें हो सकती थी? तो आइए आज हम इतिहास को एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कि यदि भारत में अंग्रेज ना आए होते तो आज भारत का मैप कैसा होता। दरअसल जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जब भारत में अंग्रेज नहीं आए होते तो भारत का मैप कम से कम ऐसा तो नहीं होता, इस बात की पूरी गारंटी है। अब देखते हैं कि यदि अंग्रेज ना आए होते तो क्या होता। तो इसके लिए हमें इतिहास में चलना पड़ेगा। यदि हम इतिहास में जाएं तो ऐसे कई राजा हुए हैं जो भारत को बहुत ही विशाल बनाए थे। यदि हम बात करें अशोक की, तो अशोक ने भी भारत को बहुत विशाल बनाया था। अगर अंग्रेज ना आए होते तो सबसे पहली बात, ये दोनों देश आज अलग होकर अलग देश नहीं बनते। यदि अंग्रेज ना आए होते तो अशोक जैसे सम्राट जब भारत को कई बार संगठित कर सकते थे, तो हालांकि ऐसी संभावना थी कि कई सारे ऐसे राजा फिर पैदा होते जो भारत को पूरा संगठित करते। यदि हम बात करें ऐसे राजाओं की तो जिस उसमें आते हैं अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य और ऐसे कई राजा आते हैं जो भारत का मैप बहुत हद तक सुधारे थे, जिसमें यह देश भी आता, कांधार से लेकर के पूरा म्यांमार से लेकर के कई बार थाईलैंड वगैरह को भी भारत में समाहित किया गया था। यदि हम बात करें नीचे दक्षिणी राजाओं की, जो दक्षिण में राजा थे, उन्होंने तो कई बार और कई सालों तक श्रीलंका को भारत में मिलाए रखा। यही नहीं, ये पूरे थाईलैंड वगैरह को भी भारत में मिलाए रखे थे। और ऐसा संभावना था कि यदि अंग्रेज नहीं आए होते तो यह सभी राज्य आज हमारे होते। ऐसा हो भी सकता है कि नहीं होते, क्योंकि जब ये राजा इन सभी इलाकों को इकट्ठा किए थे तो फिर जब दूसरे राजा आए, जब वो कमज़ोर पड़े तो इन इलाकों ने स्वतंत्रता घोषित कर दिया और हमारे भारत से अलग हो गए। तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं थी कि ये अलग हो गए होते, या कोई बड़ी बात नहीं थी कि आज एक होते। लेकिन अंग्रेज नहीं आए होते तो आज भारत का मैप कम से कम ऐसा नहीं होता जो आज आपको यहाँ पर दिख रहा है। हाँ, यदि बात करें हम उत्तर विस्तार की, तो उत्तर में हम विस्तार नहीं करते हैं। बहुत हो सकता था तो हम यहाँ तक विस्तार करते, नेपाल और भूटान को अपने मिलाते, क्योंकि इधर विस्तार नहीं करने का सबसे मेन रीजन हिमालय था। हिमालय की वजह से हम इधर जाने में कोई भी दिलचस्पी नहीं बैठा रहे थे और हिमालय के उस तरफ मौजूद लोग भी हमसे मेल नहीं खाते थे। लेकिन हाँ, अफगानिस्तान से लेकर के इंडिया, श्रीलंका, बंगाल, नेपाल, भूटान, म्यांमार और थाईलैंड जैसे बहुत सारे इलाके आज भारत में हो सकते थे।
भारत में कई बार ऐसे मौके आए हैं जो भारत ने कई ऐसे राजाओं को पैदा किया है जिसने भारत को पूरा एक किया है, जिसमें ये सभी चीज़ें आती हैं। और कई बार ऐसे राजा भी भारत में पैदा हुए हैं जो भारत को पूरा संभाल नहीं पाए, वह अपने राज्य को भारत के अंदर ही लेकर के समेट कर रह गए और भारत के अंदर बहुत सारे अलग-अलग राज्य बनने लगे थे। फिर इसके बाद कई राजा पैदा हुए हैं जो फिर से पूरे भारत को एक किए और फिर से कई बार ऐसे राजा पैदा हुए हैं जो कई बार भारत को टुकड़ों टुकड़ों में उन्हें बांटना पड़ा क्योंकि वो संभाल नहीं पा रहे थे। तो मतलब यह है कि अंग्रेज यदि नहीं आए होते तो संभावना थी कि भारत आज कई राज्यों में बटा होता, कई देश होता। लेकिन इससे भी ज़्यादा संभावना यह थी कि भारत में कोई एक नेता होता, कोई एक राजा होता जो पूरे भारत को एक करता और भारत का मैप शायद आज जैसा है वैसा तो लगभग नहीं ही होता। इस बारे में आपका क्या विचार है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें।